इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा कि जर्मन यूनिवर्सिटीज के लिए एक बेहतरीन लेटर ऑफ motivation किस तरह लिख सकते हैं। इसको मैं इतने इजी वे में एक्सप्लेन करूंगा कि एक मैट्रिक का बच्चा भी इसको आसानी के साथ समझ सकता है और अपना लेटर ऑफ motivation खुद लिख सकता है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन से आपको एक Template भी मिल जाएगी और ये एग्जैक्ट सेम Template है जिसकी मदद से हमने अपने कंसल्टेंसी स्टूडेंट्स के लिए 400 प्लस एडमिशन लेटर सिक्योर किए हैं। मेरी टीम कह रही थी कि ये Template मैं पब्लिकली शेयर ना करूं, लेकिन ये इस कदर इफेक्टिव Template है कि मैं चाहता हूं कि आप भी इससे फायदा उठाएं। आपके लो ग्रेड्स हो, स्टडी गैप हो, वर्क एक्सपीरियंस हो या ना हो, स्टिल ये लेटर ऑफ motivation बहुत इफेक्टिव है और इस motivational letter को देख के जर्मन यूनिवर्सिटीज आपसे बहुत इंप्रेस होती हैं और आपको एडमिशन दे देती हैं। आल्सो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिसको आपने सिर्फ एथिकली इस्तेमाल करना है और आपका एडमिशन लेटर पक्का है। इस वीडियो को आप कंप्लीटली देखें और अपना लेटर ऑफ motivation खुद लिखें। लेकिन अगर आपको कोई मसला आ रहा हो और आपने लेटर ऑफ motivation मेरे से या टीम से लिखवाना हो तो उसका तरीका भी मैं आखिर में बताऊंगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आप LOM का स्ट्रक्चर देख लें। तो देखें इसके अंदर छह पैराग्राफ होंगे, ना पांच होंगे ना सात होंगे। ये ऑलरेडी प्रूवन है, आप सिक्स पैराग्राफ ही रखेंगे और इसके अंदर हर पैराग्राफ जो है उसकी अपनी एक अहमियत है। देखें एक बात याद रख लें कि जर्मन university ट्यूशन फ्री होती हैं, आपसे पैसे नहीं लेती, तो वो अगर स्टूडेंट्स को रिजेक्ट कर दें तो उन्हें कोई मसला नहीं है क्योंकि उन्हें पैसे तो लेने नहीं है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को वो रिजेक्ट भी करती हैं और बहुत सारे जिनका लो सीजीपीए भी होता है उनको भी वो एडमिशन दे देती हैं उनकी motivation देखते हुए। तो motivational letter की बहुत बहुत अहमियत है। हमने बहुत सारे स्टूडेंट्स का जिनका लो सीजीपीए था और उनका अच्छा motivational letter लिखा तो उनको भी एडमिशन मिल गया। तो आपने हर पैराग्राफ को खास तवज्जो देनी है और एट the end आपके पास एक विनर motivational letter होगा। तो अब मैं इसको स्क्रीन पे आपको सारा एक्सप्लेन करता हूं। चलिए हम स्क्रीन पे आ गए। तो ये देखें ये हमारे पास LOM की Template है, लेटर ऑफ motivation की एक Template है और दूसरा हमारे पास Sample है। Template का मतलब यहाँ पे प्लेस होल्डर्स हैं, आपने सिर्फ इनके अंदर अपनी चीजें डालनी है और ये लेटर लेटर ऑफ motivation आपका बन जाएगा स्पेसिफिक टू you. इसी तरह यहाँ पे Sample है, Sample का मतलब example, example के अंदर मैंने उसी Template को फिल किया हुआ है एक स्टूडेंट के डेटा के साथ, तो ये आपको आसानी से समझ आ जाएगा। तो अगर तो आप ज़हीन व फ़तीन हैं तो आप ये सिंपली दो ये Template भी डाउनलोड कर लें और Sample भी डाउनलोड कर लें और अपना लेटर ऑफ motivation खुद लिख लें। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस वीडियो को आगे तक देख लें क्योंकि इसके अंदर मैं मजीद एक्सप्लेन करूंगा और फिर आपको ज़्यादा समझ आएगी। तो देखें यहाँ पे हम एक पैराग्राफ लेंगे Template का और फिर उसके मुताबिक Sample मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह हमने इंप्लीमेंट किया। तो मैंने एक डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है, पैराग्राफ को हम अलग अलग देखेंगे, एक पैराग्राफ को उसका Template, फिर उसका Sample, इसी तरह फिर हम पैराग्राफ टू को देखेंगे, साथ में ये भी देखेंगे कि चैट जीपीटी को हम किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और ईजीली हम लिख सकते हैं। इसी तरह पैराग्राफ थ्री, फोर और फोर पैराग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से एडमिशन एक्सेप्ट रिजेक्शन में ये काफ़ी किरदार अदा करता है। ये हो गया। इसके अलावा पैराग्राफ फाइव, पैराग्राफ सिक्स इसको हम देखेंगे और आखिर में हम ये भी देखेंगे कि कौन सी Mistakes आपने नहीं करनी। तो ये सारी चीज़ें मैं इस इसी के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखें आपने जो है ना लेटर ऑफ motivation राइटिंग से पहले सबसे पहले आपने इंटेंडेड कोर्स की वेबसाइट पे जाना है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमने किसी ना किसी university के लिए ये लेटर ऑफ motivation लिखना है ना, तो वहाँ पे जाएंगे और देखेंगे कि उन्होंने क्या इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं। तो जो उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं सबसे पहले तो हम उनको फॉलो करेंगे। लेकिन अगर उन्होंने कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी हुई जो कि यूजुअली नहीं दी होती, तो फिर हम सेम ये पैराग्राफ, ये सेम वर्डिंग, सारी चीज़ें यही इस्तेमाल कर लेंगे।
खैर, हम सबसे पहले जाएंगे कोर्स वेबसाइट पे। राइट नाउ जो हम एक university को हमने एज example ली हुई है, फॉर example FAU university में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स है, हम इसको एज ए example use कर रहे हैं। आप इसको बैचलर्स के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मास्टर्स के लिए भी, इस पूरे Template को, लेटर ऑफ motivation को। हम जो example ले रहे हैं वो मास्टर्स का artificial intelligence at FAU university, ये हम मिसाल ले रहे हैं। तो सबसे पहले आपने एक लफ्ज़ को याद कर लेना है और वो है रेलिवेंसी। जिस भी कोर्स के अंदर आप अप्लाई कर रहे हो, जर्मन university सबसे ज़्यादा ये देखती हैं कि आपकी रेलिवेंसी क्या है, आपने प्रीवियस कोर्स क्या हमसे रिलेटेड पढ़े हुए हैं, क्या आपने प्रीवियसली कोई ऐसा काम किया हुआ है, वर्क एक्सपीरियंस, कुछ भी रिलेटेड रिलेटेड। तो एक वर्ड्स आपने याद रखना है, वो है रेलिवेंसी, रिलेटेड चीज़। तो अब हम आते हैं Paragraph 1 पे। आपने ये वेबसाइट को देख लिया और अब हम आ गए Paragraph 1 पे। Paragraph 1 के अंदर आपने देखना है कि फोकस ऑफ द प्रोग्राम क्या है। तो फोकस ऑफ द प्रोग्राम क्या है? फॉर example हमने इस university की वेबसाइट पे क्लिक किया तो उन्होंने पहली दूसरी लाइंस में ही या पहले पेज पे ही लिखा होता है। जिस तरह इन्होंने देखें तो लिखा हुआ है कि इसके अंदर जो ये प्रोग्राम है उसके 3 मेन पिलर्स हैं। 3 मेन पिलर्स का मतलब फोकस आ गया हमारे पास। तो यहाँ पे देखें ये वर्ड्स इन्होंने लिखे हुए हैं बोल्ड करके ना, तो हम ये वर्ड्स उठा लेंगे इनके, वो हम डायरेक्ट वर्ड्स भी उठा सकते हैं या फिर हम उससे रिलेटेड रिलेटेड वर्ड्स उठा सकते हैं। तो ये हमने याद कर लिया कि ये लफ्ज़ हैं वहाँ पे लिखे हुए हैं, फोकस ये है। अब हम आगे Paragraph 1 पे Template हम देखते हैं। तो Template ये आपने स्टार्ट करना है 2 से, क्योंकि आप किसी को लिख रहे हैं, तो आप लिख रहे हैं द एडमिशन कमेटी को और आगे university का नाम आ जाएगा। जिस तरह यहाँ पे हमने लिखा to admission committee FAU Erlangen university का नाम, फिर हमने लिखा माय नेम इज़ उमैर, बस उसके बाद डॉट, सिंपल सा छोटा सा सेंटेंस। फिर हमने लिखा कि हम राइट क्यों कर रहे हैं, हम राइट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम इस प्रोग्राम के अंदर अप्लाई करना चाह रहे हैं, बस बात खत्म, डॉट। छोटे छोटे सेंटेंसेस बनाने हैं बिल्कुल बच्चों की तरह। दिस प्रोग्राम फोकसेज ऑन, हमें फोकस ऑलरेडी पता है तो अब हम लिख देंगे कि किस चीज़ पे वो फोकस कर रहा है। तो देखें हमने वो वर्ड्स जो अभी मैंने आपको दिखाए हैं उनको हमने उठा के यहाँ पे लिख दिया। डायरेक्ट वर्ड्स भी लिख सकते हैं, सिमिलर वर्ड्स भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से उनको क्या पता चला, उनको ये पता चला कि बंदा university की वेबसाइट से हो गया है, इसको कुछ ना कुछ पता है। तो हमने वर्ड्स वो लिख दिए। उसके बाद हमने क्या लिखा, हमने लिखा कि विच विल हेल्प मी, कि वो हमें हेल्प किस तरह करेगा। तो फिर हमने आगे डिजायर्ड आउटकम लिख देनी है। फॉर example डिजायर्ड आउटकम क्या हो सकती है कि हमें Basics पता चल जाएंगी उस फील्ड की, या फाउंडेशंस पता चल जाएंगी, या उसके अंदर हम एक्सपर्ट हो जाएंगे। तो वही हमने लिख दिया कि हमें फाउंडेशंस ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पता चल जाएगा और हम उसको किस तरह अप्लाई करते हैं ये पता चल जाएगा। फिर डॉट, खत्म बात। आगे आगे आपने लिखना है I believe this program will provide me with skills. आगे आपने 2-3 स्किल्स का नाम लिख देना है, वो स्किल्स आपकी फील्ड से रिलेटेड होंगी और इस इंटेंडेड कोर्स से रिलेटेड होंगी। जिस तरह देखें, और ये वाली स्किल्स आपकी university की इंटेंडेड वेबसाइट पे भी मेंशन होंगी। जिस तरह देखें हमने यहाँ पे लिख दिया कि skills in algorithm design, neural network and AI system. तो ये कहाँ से आए हैं, ये मैंने खुद नहीं लिखे, ये हमने university की वेबसाइट से उधार लिए हैं। तो ये देखें हम यहाँ पे आके देखें तो इन्होंने लिखा हुआ है कि फोकस किस चीज़ पे है, ये implementation of algorithm, data structure, neural networks. तो हमने वर्ड्स यहाँ से उठा रहे हैं। हमने देखें ये जिस तरह न्यूरल नेटवर्क है तो देखें हमने न्यूरल नेटवर्क यहाँ लिख दिया, इसी तरह न्यूरल नेटवर्क इंप्लीमेंटेशन हमने लिख दिया, सिस्टम इंप्लीमेंटेशन लिख दिया, एआई सिस्टम। तो हमने वर्ड्स जो है university की वेबसाइट से उधार लेते जाना है, उनको भी पता चले कि बंदा पढ़ के आया है हमारी वेबसाइट है, उसको पता है कि हमारा पर्पस क्या है। तो पहला Paragraph आपने यूं लिख देना है।
ये हमारे पास Template है और ये Sample है, इसको आप अपने मुताबिक और आपकी जो इंटेंडेड university होगी उसके मुताबिक फिल कर लेंगे। जो बोल्ड चीज़ें हैं उसके अंदर आप अपना डेटा डाल लेंगे, बाकी वाले वर्ड्स आप सेम रहने दें या सिनोनिम यूज़ कर लें, आपकी मर्जी है। उसके बाद आ गए हम Paragraph No. 2 पे। तो देखें Paragraph 2 की सबसे पहले Template. Template क्या है कि इसके अंदर हमने दो चीज़ों को बताना है। सेकंड Paragraph में दो चीज़ों को बताना है। नंबर वन हमने बताना है कि हमारी डिग्री एजुकेशन क्या है, और नंबर टू पे ये देखें यहाँ पे शुरू हो रहा है। नंबर टू हम ये बताएंगे कि ड्यूरिंग दिस डिग्री हमने और क्या काम किया जो प्रैक्टिकल हो, थोड़ा सा ना, कोई प्रेजेंटेशन हो, कोई प्रोजेक्ट हो, कोई सोशल वर्क हो जो रिलेटेड हो। तो दो चीज़ें हैं यहाँ पे। नंबर वन हमने लिखा कि हमने डिग्री इसके अंदर कंप्लीट की, ये देखें हमने कहा कंप्यूटर साइंस के अंदर डिग्री कंप्लीट की इसी इस university से, और फिर हमने लिखा where I studied courses like. देखें तीन से चार सब्जेक्ट्स आपने लिस्ट कर देने हैं रिलेटेड टू इंटेंडेड प्रोग्राम। आपने अपनी ट्रांसक्रिप्ट या मार्कशीट निकालनी है और सिंपली देखना है कि कौन से तीन चार सब्जेक्ट हैं जो इंटेंडेड कोर्स से रिलेटेड हैं। देखें जैसे आपकी ट्रांसक्रिप्ट के ऊपर बहुत सारे कोर्सेज लिखे होते हैं, आपने तीस चालीस पचास कोर्सेज पढ़े होते हैं, लेकिन आपने कौन से लिस्ट करने हैं जो बिल्कुल रिलेटेड हैं, तीन से चार सब्जेक्ट वो लिस्ट कर दिए। जिस तरह देखें हमने यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर ये वाले कर दिए, यहाँ पे तीन हमने कर दिए, तीन बेस्ट है, आप चार भी कर सकते हैं, चार से ज़्यादा ना करें क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा फिर काम। फिर देखें दीज कोर्सेज, अब ये है कि इन कोर्सेज से हमें मिला क्या, तो मिला क्या, वही मिला जो आप पढ़ा रहे हैं। These courses gave me strong understanding of, जो आप पढ़ा रहे हैं वही हमें ऑलरेडी वो मिला हमें। तो हमने इंटेंडेड प्रोग्राम की कंसेप्ट्स और स्किल्स को यहाँ पे लिख दिया कि हमें प्रोग्रामिंग आ गई, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस आ गया, पैटर्न रिकॉग्निशन आ गया। ये लफ्ज़ हम कहाँ से उठा रहे हैं, हम university की वेबसाइट से उठा रहे हैं, और university के जो उन्होंने दिया होता है कि ये ये सब्जेक्ट आप पढ़ेंगे वहाँ से हम उठा रहे हैं। तो देखें फॉर example यहाँ पे जो पैटर्न रिकॉग्निशन है ये कहाँ से आया, मैंने कुछ खुद तो नहीं लिखा, university की वेबसाइट पे गया मैं, वहाँ पे उन्होंने ये डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है मॉड्यूल्स की ना कि आप इस डिग्री के अंदर क्या क्या पढ़ेंगे। तो देखें ये पैटर्न रिकॉग्निशन इधर इन्होंने कहीं लिखा हुआ था, हमने वो उठा लिया, ये देखें ये पढ़ा रहे हैं। तो हमने कहा कि भाई जो आप पढ़ा रहे हो वो हमें ऑलरेडी पता है, हमने इन कोर्सेज के जरिए जो प्रीवियस हमने कोर्सेज पढ़े उसके अंदर ये ऑलरेडी हम जान चुके हैं स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को, प्रोग्रामिंग को और इसके अंदर। तो इससे उनको लगेगा कि इनकी फाउंडेशन बड़ी मजबूत हैं और इन्होंने ऑलरेडी ये पढ़ा हुआ है, तो वो इसको अच्छा समझते हैं। तो ये पार्ट हो गया यहाँ तक आपकी डिग्री से रिलेटेड और चंद सब्जेक्ट आपने लिस्ट, लिस्ट कर देने हैं। फिर आ गया सेकेंड पार्ट। सेकंड पार्ट में आपने ड्यूरिंग दिस डिग्री से स्टार्ट करना है कि during this degree I worked on a project, और आगे किसी प्रोजेक्ट का नाम लिख दें। यहाँ पे आप प्रोजेक्ट भी हो सकता है, आपकी प्रेजेंटेशन भी हो सकती है, जो भी आपने कोई थोड़ा प्रैक्टिकल काम किया हो डिग्री के दौरान वो वाला आपने लिखना है। तो देखें नेम ऑफ रेलिवेंट प्रोजेक्ट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपने नेम लिखना है प्रोजेक्ट का। अब अगर आप ऐसे लिख देंगे कि मैंने प्रोजेक्ट किया, उन्हें क्या पता आपने किया है। अब जब उसका इस तरह डबल कोट्स के अंदर प्रोजेक्ट का नाम लिखेंगे, तो ये प्रेजेंटेशन का या रिसर्च पेपर का किसी भी चीज़ का नाम लिखेंगे तो उनको लगेगा भाई रियल है, ये सही बंदा बात कर रहा है। तो इसको मैं आगे आपको बताता भी हूँ कि किस तरह आप प्रोजेक्ट को बना सकते हैं अगर आपको भूल गया कि आपने कौन सा प्रोजेक्ट बनाया था। तो देखें दिस प्रोजेक्ट, आगे हमने लिखा this project has taught me, this project taught me, आगे स्पेसिफिक एप्लीकेशंस आर स्किल्स, कौन सी जो इंटेंडेड कोर्स से रिलेटेड हो।
तो हमने यहाँ पे लिख दिया कि हमने ये प्रोजेक्ट बनाया और उसके अंदर हमें ये, हमने ये इस प्रोजेक्ट ने हमें ये सिखाया, ये सिखाया, ये वाली चीज़ें कौन कहाँ से आ रही हैं, university की वेबसाइट से। बार बार आपने रिपीट नहीं करना, डिफरेंट चीज़ें लिखनी है जो university की वेबसाइट पे हों, या उनके मॉड्यूल में हों या उनके सिलेबस के अंदर हों। तो हमने कहा this experience developed my interest, हमने कहा ये हमें, हमने एक्सपीरियंस किया, ये प्रोजेक्ट बनाया और हमारा इंटरेस्ट हो गया एआई के अंदर और अब हम आगे एआई के अंदर काम करना चाह रहे हैं। एआई की जगह आपका जो भी कोर्स होगा उसकी जगह आप वही नाम लिख देंगे। This experience developed my interest in AI and now I want to pursue. तो ये हो गया। तो देखें आप इसके अंदर पहला पार्ट तो बिल्कुल क्लियर है, हर बंदा आप में से लिख सकता है कि भाई ये सब्जेक्ट है, अपनी ट्रांसक्रिप्ट से अपनी मार्कशीट से लिख के। दूसरा ये आ जाता है कि हमने अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताना है। आप देखें बहुत सारे लोग होते हैं उनका स्टडी गैप होता है। अब जब स्टडी गैप होता है तो हम भूल जाते हैं हमने बैचलर्स के अंदर कौन सा प्रोजेक्ट किया था, कौन सी प्रेजेंटेशन दी थी। तो चैट जीपीटी हमारे पास है, हम चैट जीपीटी को ये सिंपल कमांड देंगे। यहाँ से आप कॉपी करेंगे, ड्यूरिंग दिस डिग्री को कॉपी करें और यहाँ तक इसको कॉपी करके ये दे दें ऐसे। ये देखें हमने यहाँ पे दे दिया इसको, ये वाला मैंने कॉपी करके दे दिया और मैंने कहा I have to write this paragraph for my letter of motivation, put a project name that I did in my bachelor, give it a name. मैंने स्पेसिफिक कर दिया कि भाई इसको नाम भी दो, मुझे भूल गया, मैंने चार साल पहले प्रोजेक्ट किया था। The project should be relevant to artificial intelligence, ये भी मैंने उसको बता दिया। और साथ में मैंने कहा भाई सिंपल इंग्लिश यूज़ करो, ये ना पता चले कि चैट जीपीटी का लिखा हुआ है। तो ये देखें वो बड़ा ज़हीन है, उसने कहा कि during my degree I worked on AI powered disease detection product. अब उसने ये भी दे दिया, साथ में ये भी दे दिया कि उस प्रोजेक्ट ने मुझे सिखाया क्या, और साथ में ये भी लिख दिया I learned how to use. तो सेम Template को जो मैंने आपको बताई चैट जीपीटी उसी को यूज़ करते हुए आपको सारा बता रहा है। अब देखें university को तो नहीं पता कि आपने ये एआई प्रोजेक्ट, ये एआई पावर्ड डाइजीज डिटेक्शन बनाया भी है या नहीं, लेकिन university को और हम सबको लग रहा है कि ये बिल्कुल रियल है, क्योंकि उसने प्रोजेक्ट का नाम दे दिया है और आपको ये भी बता दिया कि क्या आपने लर्न किया और फिर आपने क्या उसके अंदर एक्सपीरियंस से क्या आपका इंटरेस्ट डेवलप हुआ, तो सारी चीज़ें हैं। तो ये बिल्कुल नहीं लग रहा कि चैट जीपीटी है, सिंपल इंग्लिश है और आपको इसने प्रोजेक्ट का नाम भी बता दिया है। तो ये एक ट्रिक है, लेकिन आपने इसको एथिकली यूज़ करना है। फॉर एग्जाम्पल आप कुछ भी यहाँ लिख सकते हैं, ये आपको दे देगा, लेकिन अगर आपने जो प्रोजेक्ट किया हो रिलेटेड, आप कोशिश करें कि वही हो। और अगर आपको भूल गया, अगर आपने मास्टर्स की डिग्री बहुत ज़्यादा साल हो गए हैं, तो आप इस तरह वाली कमांड दे के आप बेशक इनसे कर लें, बट इसको एथिकली यूज़ करें और इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। इम्पैक्ट इस तरह कि आपने रिलेटेड प्रोजेक्ट किया और उसका ये भी उसने बिल्कुल रेलिवेंट दिया कि ये मुझे ये सिखाया उसने, और ये सारी चीज़ें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो आपका इंटेंडेड प्रोग्राम है उससे रिलेटेड बता रहा है। तो इसको आपने <laughs> एथिकली यूज़ करना है, ये बहुत डेडली है। तो ये हो गया, और ये सेकंड पार्ट भी हमने कर लिया, प्रोजेक्ट का भी कर लिया। तो ये आपको example भी नज़र आ गई, चैट जीपीटी की कमांड भी आप यहाँ से देख के कॉपी कर सकते हैं। तो अब आगे हम ये सेकंड पैराग्राफ क्लियर है, यहाँ तक उसको क्या अंदाज़ा हो गया कि इसकी डिग्री बिल्कुल रेलिवेंट है, इसने जो प्रोजेक्ट किया है वो बहुत रेलिवेंट है। तो यहाँ तक मामला ठीक है। पैराग्राफ टू वो समझ गया, बंदा ठीक जा रहा है।
अब प्रोफेसर साहब जो आपके इंटेंडेड university में पढ़ रहे होंगे वो आ गए Paragraph No. 3 पे। Paragraph No. 3 के अंदर आपने क्या करना है, अब आपने अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताना है। पीछे जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हमने बताया था वो ड्यूरिंग आवर डिग्री था, वो छोटा सा प्रोजेक्ट हो सकता है, छोटी सी प्रेजेंटेशन हो सकती है, कोई भी छोटा सा हो सकता है। अब जो हमारा आ गया, ये आ गया स्टडीज़ के अलावा जो हमने थोड़ा सा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस किया हो, कोई इंटर्नशिप की हो, कोई रिसर्च पेपर लिखा हो, कोई बड़ी प्रेजेंटेशन हो, कोई एफ वाई पी आपका किया हो, तो वो हम यहाँ पे लिखेंगे। ये मैंने लिखा हुआ है project, internship, jobs, F Y P, वो कुछ भी आप यहाँ लिख सकते हैं। तो देखें यहाँ पे सबसे पहले हमने ये शुरू किया, इस तरह हमने शुरू करना है in addition to my studies, और फिर हमने लिखा आई इंटर्न या वर्कड एट कंपनी का नाम, बिल्कुल स्पेसिफिक, ताकि उसको लगे कि भाई ये झूठ नहीं है, बिल्कुल सही बात कर रहा है। फिर आपने कहा where I was responsible for, आगे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कौन थी वो आप लिखेंगे। अब देखें आप जॉब के अंदर जो है बहुत ज़्यादा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, हो सकता है एक जॉब पे चार पांच रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो, आपने कौन सी लिखनी है, रेलिवेंसी, रेलिवेंट वाली। यहाँ पे एक वर्ड्स आपको फिर याद करना है, एक वर्ड आपको हमेशा याद रखना है और वो है रेलिवेंसी, इस Paragraph में खास तौर पे जो आपका एक्सपीरियंस, इंटर्नशिप, एफ वाई पी जो भी था उसके अंदर आपने रिलेटेड वाली चीज़ यहाँ पे लिख देनी है कि मेरे मैं ये रिस्पॉन्सिबल था और फिर इस इंटर्नशिप ने या जॉब ने मुझे क्या सिखाया, प्रैक्टिकल स्किल्स दी, किस फील्ड के अंदर, एआई की फील्ड के अंदर, जिसके बारे में हम लिख रहे हैं, जो भी आपका सब्जेक्ट हो। फिर हमने कहा these experiences helped me improve my, फिर आप टेक्निकल स्किल्स का नाम लिखेंगे, जिस तरह हमने यहाँ पे लिखा कि माई स्किल्स इन एआई, आप इस स्किल्स इन एआई को मजीद स्पेसिफिक भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने समझने के लिए आपको यही कर दिया कि मेरी स्पेसिफिक मेरी स्किल्स जो है वो इंप्रूव हुई इस फील्ड के अंदर जिसके अंदर हम अप्लाई कर रहे हैं। और फिर हमने कहा कि मैंने ये भी एज ए टीम भी सीखा और टेक्निकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना भी सीखा। ये थोड़ी सी जेनेरिक टर्म है तो आप इसको भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखें ये हमारे पास Template है, ये Sample है, आपको उम्मीद है समझ आ गई होगी। मैं जल्दी से इसको दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो आपकी रेलिवेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और रेलिवेंट लर्निंग्स हैं वो आपने यहाँ पे लिखनी है। अब इसके अंदर जो है आप ये यहाँ पे जो हमने एक्सपीरियंस लिखा देखें वो बड़ा रेलिवेंट था उसका। अब हमारा क्या होता है, हम बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, हमारा एक्सपीरियंस रेलिवेंट नहीं होता। फॉर एग्जांपल अगर कोई बंदा टीचिंग कर रहा है तो आप उसका एआई से कैसे रिलेटेड हुआ, तो उसको आप रेलिवेंट बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप टीचर्स थे तो आप कह सकते हैं कि मैंने सब्जेक्ट जो है वो पढ़ाए कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड। इसी तरह अगर आपकी कोई और इरेलीवेंट एक्सपीरियंस हो तब भी आप उसको रेलिवेंट बना सकते हैं। आप चैट जीपीटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। किस तरह कर सकते हैं ये देखें, आप कह सकते हैं कि मेरी लास्ट लास्ट जॉब जो थी वो ये थी, जो भी आपकी जॉब हो, और फिर आपने कहा कि मैं अब अप्लाई करना चाह रहा हूँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कोर्स में, और प्रोग्राम जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स है वो ये कह रहा है। आप उसकी डिस्क्रिप्शन उठा के चैट जीपीटी को दे दें कि वो ये कह रहा है, वो ये कह रहा है। अब मुझे बताओ, मुझे एक रिलेशन बनाना है, मुझे रेलिवेंसी क्रिएट करनी है अपनी लास्ट जॉब और इंटेंडेड कोर्स की वेबसाइट पे, जल्दी से मुझे बना के दो। तो ये देखें इसने बना के दे दिया। फॉर एग्जांपल यहाँ पे यू आई you x था, तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि भाई मैंने सिस्टम ऐसे बनाए जो एआई से रिलेटेड थे, मैंने उनकी डिजाइनिंग की जो एआई से रिलेटेड थे। तो देखें इसने रेलिवेंसी बना दी। तो ये इरेलीवेंट लिखने से बहुत बेहतर है कि आप थोड़ा करीब करीब उसका रेलिवेंट बना के लिखें, और हमेशा रेलिवेंसी क्रिएट हो जाती है, क्योंकि आप एक कंपनी के अंदर काम कर रहे होते हैं, वहाँ मल्टीपल आप, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, आपका एक्सपीरियंस होता है, आपको लर्निंग्स होती हैं, तो कुछ ना कुछ आपने रेलिवेंट बना के लिखना है। तो ये हो गया Paragraph No. 3।
अब आगे हम Paragraph No. 4 पे, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। इस पैराग्राफ से पहले सबसे पहले आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए और वो है handbook module. Handbook module क्या होती है? हैंडबुक मॉड्यूल के अदर नाम्स होते हैं कि करिकुलम उसका क्या है, उसका सिलेबस क्या है, या सब्जेक्ट्स क्या हैं जो आप पढ़ेंगे university के अंदर। तो ये आपको सर्च कर देना है कि हैंडबुक मॉड्यूल। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आया, मैंने लिखा FAU Erlangen artificial intelligence module handbook. तो ये देखें, ये बिल्कुल पहला लिंक मुझे मिल गया। मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये आगे मुझे सारी डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी कि इस कोर्स के अंदर वो क्या पढ़ा रहे हैं। इसी तरह आपका कोई भी कोर्स हो, आप ये वाले आके लफ्ज़ लिखें, मॉड्यूल हैंडबुक लिखें, आपको उस कोर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। साथ में आप पीडीएफ भी लिख दें तो उसकी पीडीएफ मिल जाएगी, जहाँ पे भी आपको वो पढ़ा होगा वो सारा मिल जाएगा कि कौन से सब्जेक्ट्स आप पढ़ेंगे वो मिल जाएगा आपको। तो यहाँ तक हमें आ, ये हो, हो गया। अब हमने Paragraph 4 जो इंपॉर्टेंट है उसके अंदर ये है कि भाई हम इस कोर्स के अंदर, इस प्रोग्राम के अंदर क्यों पढ़ना चाह रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप गौर से सुनें। ये देखें, हमने स्टार्ट करना है the reason, the reason I am very interested in this program name और फिर university नेम, और फिर हमने करना है because. Because किया, आगे हमने दो स्पेसिफिक रीजंस लिखनी हैं। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ गलती करते हैं, हमने या इफेक्ट आना शुरू हो गए, हमने दो स्पेसिफिक रीजन शुरू, दो स्पेसिफिक रीजंस देनी हैं। सबसे पहले हम नंबर वन रीजन देंगे और फिर हम नंबर टू रीजन देंगे। तो देखें यहाँ पे हमने अब टू रीजन, आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सी रीजंस देनी है वो मैं आपको बताता हूँ, टू रीजंस कौन सी। और कोई भी कोर्स की वेबसाइट होगी उनमें से आप ये दो रीजंस तलाश करके ले आएंगे। या तो आप कहेंगे मुझे आपका सब्जेक्ट सिलेबस मुझे आपका बहुत पसंद है, या फिर आप कहेंगे आप स्पेशलाइजेशन ऑफर कर रहे हैं मुझे वो बहुत पसंद है, या आप कहेंगे यार करियर प्रोस्पेक्टिव आपके बहुत अच्छे हैं इसलिए मुझे पसंद है, या आपकी university के अंदर रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं मुझे ये पसंद है, आपके पास फैकल्टी बहुत अच्छी है या आपके पास लैब्स बहुत अच्छी हैं मुझे इसलिए आपका कोर्स पसंद है, आपकी एकेडमिक रेपुटेशन बहुत अच्छी है मुझे इसलिए पसंद है। और ये बहुत कम केसेस में होता है क्योंकि ये जेनेरिक है, हम हर university को कह सकते हैं आपकी एकेडमिक रेपुटेशन अच्छी है। तो हम ज़्यादातर जो हम यूज़ करते हैं, जो रीजंस हम बनाते हैं वो ये दो रीजंस बनाते हैं। रीज़न ये बनाते हैं कि भाई आपका सिलेबस बहुत पसंद है, मुझे बहुत पसंद है करिकुलम आपका, और दूसरा हम ये कहते हैं कि हमें स्पेशलाइजेशन आपकी, आप जो भी ऑफर कर रहे हैं उसके अंदर जो इलेक्टिव सेलेक्ट करने का ऑप्शन है वो बहुत अच्छा है। तो हम भी यहाँ पे ये दो चीज़ों को इस्तेमाल कर लेते हैं। आप इनमें से, इन छः में से कोई सी भी दो रीजंस लिख देंगे और ये रीजंस हमेशा आपको इंटेंडेड कोर्स की वेबसाइट पे मिल जाएंगी, हर university ने ये मेंशन किया होता है, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस आपने ये देखना है the reason I am very interested in because two specific reasons. For example यहाँ पे देखें, रीज़न ये है कि it offers advance curriculum, curriculum अच्छा है आपका, और अपॉर्चुनिटीज फॉर स्पेशलाइजेशन, दो रीजन हमने बता दी। अब हमने पहली रीजन को एक्सप्लेन करना है कि I am interested in its modules. पहली रीजन कौन सी थी? करिकुलम वाली। करिकुलम वाली हमने कहा कि मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ आपके मॉड्यूल्स में, और ये देखें स्पेसिफिक नेम्स, स्पेसिफिक नेम्स ये बहुत इसके अहमियत है। स्पेसिफिक नेम्स हमने दे दिए कि आपके मॉड्यूल्स, आपके जो सब्जेक्ट्स हैं करिकुलम के अंदर, वो ये वाले सब्जेक्ट मुझे बहुत पसंद हैं, और these modules will equip me, ये मुझे इनेबल करेंगे Necessary skills in advanced neural networks, और ये रिलेटेड चीज़ें, रिलेटेड स्किल्स इसके अंदर मुझे ये हेल्प करेंगे। और एक बात फिर आप मैं आपको याद करा दूं कि ये जो ये चीज़ें आ रही हैं, मॉड्यूल्स के नेम्स आ रहे हैं, ये university की वेबसाइट से आ रहे हैं। मैं फिर आपको दिखा देता हूँ एडवांस्ड डीप लर्निंग। देखिए मैंने इनका करिकुलम जो है वो डाउनलोड किया हुआ है एडवांस्ड डीप लर्निंग। तो मैं यहाँ डीप लर्निंग लिखूंगा तो इन, इन्होंने डीप लर्निंग का सब्जेक्ट इन्होंने दिया हुआ है, that is the reason मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। ये देखें ये डीप लर्निंग इन्होंने दिया हुआ है, तो अगर इन्हें डीप लर्निंग दिया हुआ है तभी मैं इसको मेंशन कर रहा हूँ एडवांस डीप लर्निंग। तो अब इनको पता चल गया कि भाई ये इलेक्टिव्स, ये हमारे कोर्स की सब्जेक्ट, कोर्स के करिकुलम इन्होंने पढ़ा है और उसके बाद ये स्पेसिफिक नाम लिख रहे हैं। तो आपने यहाँ पे सिर्फ सब्जेक्ट्स के नाम लिख देने हैं बस कि ये मुझे सब्जेक्ट्स बहुत पसंद हैं और ये सब्जेक्ट मुझे इस तरह हेल्प करेंगे। फिर देखें ये वाला लाइन इंपॉर्टेंट है, एन अदर रीज़न। यहाँ पे एन अदर रीज़न या सेकंड रीज़न आप लिख सकते हैं क्योंकि हमने दो रीज़न मेंशन की थी। Another reason is that I am interested in specializing, हम स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं इमेज प्रोसेसिंग के अंदर। और स्पेशलाइजेशन का कैसे पता चलेगा? उनकी वेबसाइट से। ये देखें इमेज प्रोसेसिंग के अंदर इनकी स्पेशलाइजेशन है, that is the reason कि मैंने इनको लिखा है इमेज प्रोसेसिंग। ये देखें इमेज प्रोसेसिंग इनके अंदर इसकी स्पेशलाइजेशन ये ऑफर कर रहे हैं और इनकी वेबसाइट पे भी मेंशनड है। तो हमने ये लिख दिया और उसके बाद हमने देखें स्पेसिफिक नाम लिखे हुए हैं बोल्ड के अंदर, और फिर हमने कहा क्योंकि इसकी एप्लीकेशन है इस चीज़ के अंदर, इस वजह से हम ये सिलेक्ट करना चाह रहे हैं। And I want to contribute, ये जनरल लाइन है, आप कहीं भी लिख सकते हैं I want to contribute in your university या इस फील्ड के अंदर एडवांस्ड एआई एल्गोरिथम्स के अंदर। उसके बाद आ गया, और ये अगेन मैं रिपीट कर दूं, Paragraph No. 4 बहुत इंपॉर्टेंट है, टू रीजंस आपने लिखनी है और टू रीजन इनमें से कोई हो सकती हैं। उसके बाद आ गए हम Paragraph No. 5 पे। Paragraph No. 5 के अंदर हमने लिखना है कि हमारा करियर गोल क्या है, हम करना क्या चाहते हैं। तो अगर आप देखें, अगर आपको नहीं पता आप करियर में क्या करना चाह रहे हैं, कोई मसला नहीं है, मैं अभी आपको बताता हूँ आप क्या करना चाह रहे हैं, अभी चैट जीपीटी हमें बता देगा। <laughs> लेकिन हम उनको बताएंगे कि हमारा करियर गोल क्या है, इससे उनको लगता है कि ये बंदा बड़ा पैशनेट है और इसको पता है कि इसका करियर गोल क्या है, तो इसको अच्छा समझते हैं। तो इस वजह से हमने ये Paragraph शामिल किया है। हमने कहा कि लॉन्ग टर्म करियर गोल ये है कि हम एक स्पेसिफिक, हमारा लॉन्ग टर्म करियर गोल ये है कि हम एक्सपर्ट बन जाएं एआई ड्रीवन सिक्योरिटी सॉल्यूशंस के अंदर। अब सिक्योरिटी सॉल्यूशंस हमने यहाँ पे लिखा है, आप, आ, आप कैसे लिखेंगे, आप university की वेबसाइट से देखेंगे। मैं आपको बताता हूँ, मैंने यहाँ तो इसका करियर गोल ये बना दिया, लेकिन आपका करियर गोल डिफरेंट होगा। डिफरेंट ऐसे होगा कि देखें डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट की मैं आपको example देता हूँ। जिस तरह एक university की ये वेबसाइट है, एक university की ये वेबसाइट है। अब इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ को हम देखें तो इन्होंने दिया हुआ है, देखें ये बीटीयू की वेबसाइट है, एक university है यहाँ पे। प्रोफेशनल फील्ड्स ऑफ एक्टिविटी, इसका ये मतलब है कि आप जब ये डिग्री कर लेंगे तो फिर आप क्या कर सकेंगे, आपका करियर आपका किसके अंदर होगा। तो देखें ये बता रहे हैं कि ये आपका करियर होगा। इसी तरह हम एक और university की वेबसाइट निकाल दें तो देखें उन्होंने भी लिखा हुआ है कि आपका करियर गोल क्या होगा। यहाँ हर university ने लिखा होता है, ये देखें करियर पर्सपेक्टिव्स।
तो ये कह रहे हैं कि आप ये वाला करने के बाद आप ये बन सकेंगे, यानी डेटा साइंस के अंदर काम कर सकेंगे, या ये इन्होंने लिखा हुआ है डेटा इंजीनियर काम कर सकेंगे। तो ये आपने पढ़ लेना है अपनी इंटेंडेड कोर्स की वेबसाइट से। तो हमने यहीं से कोई सा उठा लेना है कि भाई हम भी यही करना चाह रहे हैं, हमारा करियर गोल ये है कि हम डेटा साइंस के अंदर काम करें, हमारा करियर गोल ये है कि हम मेडिकल डेटा एनालिसिस करें, हमारा करियर गोल ये है। और आल्सो समटाइम्स अलुमनाई को भी उन्होंने इंट्रोडक्शंस दिए होते हैं, तो आप उनको देखें कि जो पास्ट के स्टूडेंट थे वो क्या काम कर रहे हैं, तो आप भी उसी में से एक करियर गोल जो है वो चूज़ कर लें और यहाँ पे लिख दें। तो हम देखें आगे यहाँ पे, और हमने कहा कि I am very interested in learning such as, आगे स्पेसिफिक हो गए, और हमने यहाँ पे फिर रीआइट्रेट किया कि हमने ऑलरेडी एक फ्रॉड डिटेक्शन सिस्टम बनाया हुआ है। आप याद करें हमने सेकंड पैराग्राफ के अंदर लिखा हुआ था, लेकिन आप तो ऑफ कोर्स ये नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे कि चूंकि मेरा ऑलरेडी इसके अंदर पास्ट एक्सपीरियंस है तो दैट इज़ द रीज़न कि मैं ये करना चाह रहा हूँ। I want to work in roles that allow me, फिर आप अपनी स्पेसिफिक करियर एस्पिरेशंस लिखेंगे, जिस तरह ये देखें कि मैं लीड करना चाह रहा हूँ एआई प्रोजेक्ट्स को, तो इस तरह आप लिखेंगे। इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं अगेन बता रहा हूँ थोड़ा सा कम्प्लेक्स शायद हो रहा हो आपके लिए, मैं आपको चैट जीपीटी ले आता हूँ आसान करने के लिए। देखें ये बड़ा ईजी हो जाएगा अब। तो हमने देखें पूरा मैंने कॉपी करके ये वाला मैंने पूरा कॉपी करके चैट जीपीटी को दे दिया। आगे मैंने कहा I have to write this paragraph for my letter of motivation, put a career goal I want to pursue, और मैंने साथ में लिख दिया कि भाई मुझे कोई भी करियर चल जाएगा, <laughs> I I am willing for any related course, क्योंकि समटाइम्स हमें नहीं पता होता हम क्या करना चाह रहे हैं। तो हमने ये इसको लिख दिया और फिर हमने कहा कि ये career goal must be relevant to artificial intelligence. तो देखें वो हमारा उसने करियर गोल उसने बना दिया। वो कह रहा है in the field of artificial intelligence हम काम करना चाह रहे हैं, और पार्टिकुलरली आगे देखें वो सब्जेक्ट भी हो, वो स्पेसिफिक भी हो गया है, और हमने ये भी उस ये भी हमें बता रहा है कि ड्यूरिंग माई स्टडीज़ मैंने ये काम किया, ये काम किया। तो ये चैट जीपीटी ने आपको सोल्यूशन दे दिया है। तो हमारा ये जो Template है ये बहुत इफेक्टिव है, ये वाली Template बहुत इफेक्टिव है। अगर आप इसको चैट जीपीटी को उठा के दे देंगे ना, वो भी आपको स्पेसिफिक बना के दे देगा और university को नहीं पता चलेगा, क्योंकि हम इसके अंदर बड़ी स्पेसिफिक चीज़ें यूज़ कर रहे हैं प्लस सिंपल इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं। जब भी आप कम्प्लेक्स इंग्लिश यूज़ करेंगे प्रोफेसर्स को पता चल जाएगा ये चैट जीपीटी की मार है, तो हम वो यूज़ नहीं करेंगे। उसके बाद देखें हमारे पास ये Template हो गई और फिर हम आ गए Paragraph No. 6 के ऊपर। 6 के अंदर बस हमने क्लोज कर देना है, हमने कहना है कि भाई आ, मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ आपकी इस university के अंदर और ये प्रोग्राम नेम, तो ये बड़ा सिंपल है। और इसके बाद हमने आखिर में कर देना है कि your sincerely और आगे हम अपना नाम लिख देंगे। तो आ, आप ये Template और LOM का Sample जो है डिस्क्रिप्शन से ले लें, कोई मुश्किल नहीं है। चैट जीपीटी को साथ में रखें लेकिन सिंपल इंग्लिश यूज़ करें। और अब मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कि मिस्टेक्स आपने कौन सी अवॉइड करनी है। तो देखें कम्प्लेक्स इंग्लिश आपने यूज़ नहीं करनी, अदरवाइज वो बिल्कुल समझ जाएंगे कि भाई दो नंबर काम है। तो इसके अलावा आपने स्पेसिंग जो है वो वन पॉइंट स्पेसिंग 1.5 रखनी है और आल्सो 1.5 पेजेस से आपका ऊपर नहीं होना चाहिए। देखें ये भी 1.5 से थोड़ा सा ऊपर हो गया है। द रीज़न इज़ कि यहाँ पे मैंने चीज़ें आपको समझाने के लिए बोल्ड की हुई हैं, आपने ये बोल्ड नहीं करना, आपने सिंपल सिंपल इसको लिखना है। तो ये 1.5 पेज है, इससे ऊपर नहीं है।
उसके बाद no paragraph more than eight से नाइन लाइन्स। कुछ स्टूडेंट्स लंबे लंबे पैराग्राफ लिखते हैं, आठ लाइन्स मैक्स हैं, इससे ऊपर ना जाएं। इसके अलावा बोल्ड वर्ड्स यूज़ ना करें, मैंने आपको समझाने के लिए किए हैं, अदरवाइज आपका सारा जो है वो सिंपल होगा, कोई बोल्ड वर्ड नहीं होगा उसके अंदर। लॉन्ग सेंटेंसेज आपको यूज़ नहीं करने, short short sentence, my name is Muhammad Umair, ख़त्म बात, अगली बात ख़त्म, अगली बात ख़त्म। आल्सो आप किसी सीनियर जो आपके करीब हो, कोई टीचर हो, उससे आप रिव्यू करा सकते हैं। आल्सो आप मेरे से भी रिव्यू करा सकते हैं, या अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए लेटर ऑफ motivation लिखूं या मेरी टीम लिखे, तो उसकी डिटेल्स भी आप वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिख सकते हैं। अगर मेरे तक आपको एक्सेस नहीं मिल रही तो आप किसी भी सीनियर से, किसी टीचर से इसको रिव्यू करा सकते हैं। चैट जीपीटी आपने नहीं यूज़ करना, ओवरऑल आपने यूज़ नहीं करना, लेकिन जिस तरह मैंने आपको बताया उस तरह आपने यूज़ करना है। सिंपल इंग्लिश के साथ चैट जीपीटी बिल्कुल आप यूज़ कर सकते हैं। प्लेजरिज्म अक्सर universities में चेक नहीं होता, बस उनको पता नहीं चलना चाहिए कि ये चैट जीपीटी, अगर उनको पता चल गया तो फिर मुश्किल होगा, लेकिन जो मैंने आपको Template बता दिया उससे उनको नहीं पता चलेगा। आल्सो आपने जेनेरिक लाइन्स नहीं लिखनी, आपने हमेशा स्पेसिफिक लाइन्स लिखनी है। जिस तरह मैंने आपको Template के अंदर भी स्पेसिफिक चीज़ें बताई हैं और स्पेसिफिक दिया हुआ है, तो इसके अंदर ये यही चलेगा, जेनेरिक आप नहीं चलेंगे, क्योंकि जेनेरिक अगर आप करेंगे तो वो बड़ा मसला होता है, universities को समझ आ जाती है कि भाई ये सब के लिए एक ही काम कर रहे हैं। तो इन शॉर्ट मैंने उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। मैंने एक एक पैराग्राफ आपको एक्सप्लेन किया है और यहाँ पे आपके पास Template मिल जाएगी। चैट जीपीटी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे हेल्प ले सकते हैं, कंप्लीटली उस पर रिलाई ना करें। और ये हमारे पास Sample है, इसको भी आप यूटिलाइज़ करें और ये वाकई बहुत इफेक्टिव है। मैं आपसे मजाक नहीं कर रहा, क्योंकि हमने खुद ये लेटर ऑफ motivation बहुत सारे लिखे हैं और हमने इसका इम्पैक्ट भी देखा है। इवन लो motivation, लो ग्रेड्स के साथ भी इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो आप इसको यूटिलाइज़ कर लें और बाकी मैं wish you all the best. और अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपको एडमिशन लेटर मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा universities के अंदर अप्लाई करें और लेटर ऑफ motivation को स्पेसिफिक करने की कोशिश करें और इन मिस्टेक से आप अवॉइड करें। तो ये सारी चीज़ें थी एंड I hope के मैंने आपको इस वीडियो के ज़रिए कुछ ना कुछ हेल्प की है। Thank you very much.